आज हम लोग एक नया चैप्टर पढ़ेंगे और अब जो जो चैप्टर आपका स्टार्ट हो रहा है ना, वह सब बहुत ही मेजर चैप्टर है। मेजर चैप्टर समझते हैं आप? मेजर चैप्टर का मतलब बड़ा नहीं, इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। बड़ा भी है, नो डाउट, बड़ा भी है और इंपॉर्टेंट भी है। और यह सब मेजर चैप्टर इस मायने में है कि अब जैसे देखो Redox Reaction अभी स्टार्ट होगा, तो Redox Reaction ये यदि तुम पढ़ोगे तो ट्वेल्थ में तुमको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री समझ में आएगा, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आएगा, सीधे दिमाग के ऊपर से उड़ जाएगा। इसीलिए एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखिए कि आप अपने आप को ये महसूस कर सकते हैं कि आप ऑलमोस्ट ट्वेल्थ पार्ट में इन कर गए हैं, क्योंकि यह सब उसी से संबंधित बात है। है क्या देखो, ट्वेल्थ में Redox Reaction है, ये ट्वेल्थ में इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एक चैप्टर है और एलेवेंथ में Redox Reaction है। वास्तव में ये दोनों अलग अलग चैप्टर नहीं है, ये दोनों एक ही चैप्टर है। आधा कर दिया है एलेवेंथ में, आधा कर दिया है ट्वेल्थ में। अब आप ही बताइए, थोड़ा सा बात बदलता है दोनों में, तो आप ही बताइए कि जो आदमी एलेवेंथ में नहीं पढ़ा क्या ट्वेल्थ में कभी समझ पाएगा? इसीलिए एलेवेंथ पढ़ना जरूरी है। और दूसरी बात, कोई मैटर नहीं करता है कि आपका कौन सा क्लास छूट गया, क्या पढ़े नहीं पढ़े, आप अभी से कंटिन्यू रहिए, आपको एक एक बात हम समझा देंगे। तनी मनी दिक्कत होगा, 99% समझा देंगे, 1% में उनको दिक्कत हो सकती है जो आज पहला दिन क्लास किए हैं या करेंगे। देखिए, अपचयोपचय अभिक्रिया, हेडिंग डालिए, ये चैप्टर का नाम है। इसको इंग्लिश में बाबू कहा जाता है Redox Reaction. कुछ किताब, अब बात मत कीजिए प्लीज, कुछ किताब इसको ऑक्सीकरण और अवकरण के नाम से भी लिखता है। नाम जरूर ये सुना होगा तुम, ऑक्सीकरण तथा अवकरण। इसको अपचयन और उपचयन के नाम से भी जाना जाता है। इंग्लिश में इसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। तो ये बहुत नाम से जाना जाता है, जो जाना जाता है सब तो खैर बाद में आएगा। ओवरऑल ये इतना लंबा चौड़ा ना सिर्फ चैप्टर का नाम लिखा गया है, अभी चैप्टर के अंतर्गत कोई भी बातें नहीं आई हैं। तो सबसे पहले आप चैप्टर का नाम लिख लीजिए और इसके बाद हम इसके एक एक चीज को बढ़िया से देखेंगे।
इस चैप्टर तक पहुँचने में आपको चार पाँच दिन का समय लग जाएगा। पहले इस चैप्टर का बेसिक बात होगा। मैं कह रहा हूँ चैप्टर का बेसिक बात होगा, इसका ये मतलब नहीं है कि ये आउट ऑफ सिलेबस है, मतलब आपके किताब का है, हर चैप्टर का अपना कुछ ना कुछ बेसिक होता है ना, वही ये चैप्टर का बेसिक बात अब आपको समझा रहे हैं, ताकि आप ऑक्सीकरण को समझ सकें, अवकरण को समझ सकें। देखो, अपचयन और उपचयन यही दोनों मिलके क्या बनाया है? अपचयोपचय, अपचय उपचय, अपचय उपचय। देख रहे हैं आप? तो थोड़ा अल्टर वर्ड है हिंदी में, लेकिन जो है वो यही है। इसके अंतर्गत हमारा सबसे पहला टॉपिक होगा, हेडिंग डालिए, ऑक्सीकरण संख्या। ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीडेशन नंबर। ये एक ऐसा बात है जो हर चैप्टर में अब आपको सुनने के लिए मिलेगा, आगे पढ़िएगा, ट्वेल्थ में जाइएगा तो भी हर जगह है आपको ये मिलेगा सुनने के लिए, ऑक्सीकरण संख्या। तो आज सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि ये ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है। देखिए क्या होता है। सबसे पहले आप इसकी परिभाषा लिख लीजिए, फिर समझा देते हैं हम आपको। लिखेंगे, जब कोई परमाणु, जब कोई परमाणु किसी दूसरे परमाणु के साथ, जब कोई परमाणु किसी दूसरे परमाणु के साथ जुड़ता है, जुड़ता है तो, जुड़ता है तो उस परमाणु पर, तो उस परमाणु पर वास्तविक, तो उस परमाणु पर वास्तविक या अवास्तविक, वास्तविक या अवास्तविक आवेश उत्पन्न होता है। वास्तविक या अवास्तविक आवेश उत्पन्न होता है, जिसे ऑक्सीकरण संख्या कहते हैं, जिसे ऑक्सीकरण संख्या, जिसे ऑक्सीकरण संख्या कहते हैं। अच्छा, इसका ये मतलब हुआ कि ये ऑक्सीकरण संख्या, इसका मतलब ये हुआ कि ऑक्सीकरण संख्या एक आवेश है, क्योंकि अभी हम क्या बोले कि जब सुनो, जब एक परमाणु किसी दूसरे परमाणु के साथ जुड़ता है तो जुड़ता है तो उस पर या तो वास्तविक आवेश उत्पन्न होता है या अवास्तविक आवेश उत्पन्न होता है। यही वास्तविक आवेश या अवास्तविक आवेश क्या कहलाता है? ऑक्सीकरण संख्या। मतलब ऑक्सीकरण संख्या एक आवेश है जो वास्तविक हो सकता है या अवास्तविक हो सकता है। तो कंफ्यूजन तो बहुत है। अब तो आपको यह समझना पड़ेगा कि वास्तविक आवेश क्या है, क्यों नहीं, क्या है, और अवास्तविक आवेश क्या है, और वास्तविक आवेश कब उत्पन्न होता है और अवास्तविक आवेश कब उत्पन्न होता है। ये सब बात अब एक एक करके हम सीखेंगे, समझेंगे। देखिए, सोडियम का परमाणु जब क्लोरीन के परमाणु के साथ जुड़ा हुआ नहीं रहता है तो यह एक सोडियम परमाणु है, यह एक क्लोरीन परमाणु है, अभी यह जुड़ा ही नहीं। लेकिन जब ये जुड़ेगा तो सोडियम एक इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा, इस पर एक प्लस आवेश उत्पन्न होगा। Cl एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, उसी इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा जो सोडियम देगा, और Cl पर माइनस चार्ज आएगा। तो ऐसी स्थिति में सोडियम पर प्लस वन चार्ज आया, क्लोरीन पर माइनस वन चार्ज आया, यही सोडियम का कहलाएगा प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर और यही क्लोरीन का कहलाएगा माइनस वन ऑक्सीडेशन नंबर। तो आप देखिए कि एक परमाणु जब दूसरे परमाणु के साथ जुड़ा तो आवेश उत्पन्न हुआ, यह आवेश कहलाता है वास्तविक आवेश। ये आवेश अभी जो आप देखें ये क्या कहलाता है? वास्तविक आवेश। और ये उत्पन्न कैसे हुआ? सोडियम के बाहरी कक्षा में था दो आठ एक, बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन। क्लोरीन के बाहरी कक्षा में था दो सात सात, दो आठ सात, बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन। क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया, सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दिया, दोनों के बाहरी कक्षा में अष्टक पूरा हो गया। और अष्टक पूरा करने के लिए ही सोडियम अपने बाहरी कक्षा के एक इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण क्लोरीन के बाहरी कक्षा में किया।
और ये आवेश इसी इलेक्ट्रॉन के पूर्ण स्थानांतरण के कारण हुआ। सोडियम दिया इसलिए सोडियम पर प्लस आवेश, क्लोरीन लिया इसलिए क्लोरीन पर माइनस आवेश। अब देखिए कि कैसे चार्ज डेवलप हुआ। तो वास्तविक चार्ज क्या है, कैसे डेवलप हुआ वो तो समझ गए। वास्तविक चार्ज क्या है? जब कोई परमाणु एक इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण करता है, या यूँ कहें कि इलेक्ट्रॉन के पूर्ण स्थानांतरण से जो आवेश उत्पन्न होता है उसी को हम वास्तविक आवेश कहते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण क्या होता है? पूर्ण स्थानांतरण का मतलब ये हुआ कि हम, जैसे हम कोई चीज़ तुमको दिए तो पूर्ण स्थानांतरण का मतलब हुआ कि हम तुमको दे दिए तो दे दिए, अब तुमसे हम वापस लेने वाले नहीं है। यही हुआ पूर्ण स्थानांतरण। जैसे मान लो दस रुपया का पूर्ण स्थानांतरण हमसे तुमको हुआ है, तो इसका ये मतलब हुआ कि हम तुमको दस रुपया दे दिए, अब हम दोबारा तुमसे दस रुपया लेने वाले नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हमको दस रुपया का नुकसान हुआ और तुमको दस रुपया का फायदा हुआ। यहाँ पर सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दिया तो सोडियम एक सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन का नुकसान हुआ और क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन का फायदा हुआ। यही नुकसान और फायदा पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज के रूप में हमको दिखता है। एक इलेक्ट्रॉन का नुकसान हुआ तो एक पॉजिटिव चार्ज, दो इलेक्ट्रॉन का नुकसान हुआ यानी दो इलेक्ट्रॉन का त्याग किया तो दो पॉजिटिव चार्ज, तीन इलेक्ट्रॉन का त्याग किया तो तीन पॉजिटिव चार्ज। और यदि किसी पर निगेटिव चार्ज आ रहा है तो एक इलेक्ट्रॉन का फायदा हुआ यानी एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया एक माइनस आवेश, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया दो माइनस आवेश, तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया तीन माइनस आवेश। और इस तरह का जो आवेश होता है यही कहलाता है वास्तविक आवेश। उम्मीद करें कि आप वास्तविक आवेश समझ गए हैं। अब समझिए अवास्तविक आवेश। यह अवास्तविक आवेश क्या होता है? देखो, हाइड्रोजन और Cl जब आपस में जुड़ता है तो यह देखो ये क्या है, यहाँ पर जो बंधन बना था यह एक आयनिक बंधन है और यहाँ पर जो बंधन बनता है यह एक सहसंयोजन बंधन है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है ना, ये एक इलेक्ट्रॉन और ये एक इलेक्ट्रॉन का साझेदारी करता है, याद करो ये सब बताया गया था ना केमिकल बॉन्डिंग में। तो एकल सहसंयोजन बंधन का निर्माण होता है और हाइड्रोजन क्लोरीन के साथ सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़ जाता है। लेकिन आप यह याद कीजिए कि हाइड्रोजन का वैद्युत ऋणात्मकता क्लोरीन के वैद्युत ऋणात्मकता से कम है, जिसकी वजह से आबंधित इलेक्ट्रॉन को क्लोरीन खींच लेता है अपनी तरफ और इस पर चार्ज डेवलप हो जाता है पार्शियल निगेटिव और इस पर चार्ज डेवलप हो जाता है पार्शियल पॉजिटिव। यानी यहाँ पर आभास हो रहा है क्लोरीन को कि हम हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं और हाइड्रोजन को भी इस बात का पूरा आभास है कि मेरा इलेक्ट्रॉन कोई लेके भागने के फेरा में है। ऐसे स्थिति में इस पर आंशिक आवेश उत्पन्न होता है, या इसी को हम आभासी आवेश कहते हैं, या इसी को अवास्तविक आवेश कहा जाता है। तो अब आप गौर कीजिए, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण नहीं हुआ है। यहाँ पर जो आवेश उत्पन्न हुआ है वह वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर के कारण आवेश उत्पन्न हुआ है। जो ज़्यादा वैद्युत ऋणात्मक था वह इलेक्ट्रॉन को खींच लिया, जो कम था उसका इलेक्ट्रॉन खींचा गया। आई बात समझ में? तो पूर्ण स्थानांतरण और आंशिक स्थानांतरण का मतलब समझे? पूर्ण स्थानांतरण का मतलब हुआ कि सोडियम परमाणु का एक इलेक्ट्रॉन गया, निकल गया, वो चला गया। अब सोडियम के प्रभाव क्षेत्र में वह इलेक्ट्रॉन नहीं है, वह चला गया किसके प्रभाव क्षेत्र में? क्लोरीन के। तो ये हुआ पूर्ण स्थानांतरण। और यहाँ पर हाइड्रोजन और क्लोरीन अभी तक बंधन बनाए हुए हैं, सिर्फ महसूस हो रहा है कि खींच लेंगे, खींच लेंगे, खींच लेंगे, डरा धमका रहा है। क्यों? क्योंकि उसकी वैद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है। तो इलेक्ट्रॉन को खींचले है लेकिन अभी तक पूरा का पूरा ये टूटा नहीं है, तो ये कहलाता है आंशिक आवेश। और यही आंशिक आवेश न तब पूर्ण आवेश में बदल जाता है जब यह पूरी तरह वास्तव में बॉन्ड को तोड़ के भाग जाता है और ये कन्वर्ट कर जाता है H plus में और Cl minus में। अब कंप्लीट प्लस दी, माइनस दिए तो पूर्ण आवेश हुआ, आंशिक प्लस माइनस दिए अवास्त-, इसी को हम कहेंगे अवास्तविक आवेश। अवास्तविक आवेश समझ में आया कि वास्तविक आवेश और अवास्तविक आवेश क्या होता है? तो हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर को डिफाइन करते हैं रियल और imaginary charge develop on an atom when it combined with other atoms is called oxidation number. Real charge, charge develop due to complete transfer of electron from one atom to the other atom. और ये पार्शियल चार्ज क्या है? Charge develop due to partial transfer of electron between two atoms. वास्तविक आवेश के बारे में कहेंगे कि जब इलेक्ट्रॉन, वह आवेश जो इलेक्ट्रॉन के पूर्ण स्थानांतरण से उत्पन्न होता है, और अवास्तविक आवेश वह आवेश जो इलेक्ट्रॉन के आंशिक स्थानांतरण से उत्पन्न होता है। उम्मीद करें कि आप पूर्ण स्थानांतरण और आंशिक स्थानांतरण का मतलब समझ चुके हैं। अब आप एक और केस देखिए। अच्छा, ये पूर्ण आवेश या आंशिक आवेश क्या बिना एक दूसरे से जुड़े हुए भी आ जाएगा? बोलिए, आएगा क्या? सोडियम क्लोरीन के संपर्क में गया भी नहीं तो सोडियम इलेक्ट्रॉन देगा किसको? इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण कहाँ? इलेक्ट्रॉन तो मुक्त अवस्था में रहता नहीं है। ऐसा तो है नहीं कि सोडियम एक इलेक्ट्रॉन निकाला कर लो, अब हवा में घूम रहा है, अब क्लोरीन कभी आएगा हमारा चौक से, हाँ रे आया है नहीं इलेक्ट्रॉन, ले आ जब हाँ ठीक है अब हो गया, ले लिए सी एल माइनस बना दिया। ऐसा होता है क्या? इलेक्ट्रॉन कभी भी मुक्त अवस्था में नहीं रहता है, वह एक परमाणु से निकलेगा तो दूसरे परमाणु में चला जाएगा, वह हमेशा नाभिक के प्रभाव क्षेत्र में रहता है, यह बात आप पहले से जानते हैं। तो ये जो पूर्ण आवेश है यह उत्पन्न तभी होगा जब एक परमाणु दूसरे परमाणु से जुड़ेगा। दूसरी बात, आंशिक आवेश की भी हम बात कर लें, हाइड्रोजन अकेला इधर है, क्लोरीन इधर है, अभी कोई मतलब इसको एक दूसरे से नहीं है, जुड़ा ही नहीं, तो कैसे स्थानांतरण होगा? जब तक ये जुड़ेगा नहीं, बंधन बनाएगा नहीं, शेयरिंग करेगा नहीं, तब तक इलेक्ट्रॉन भागेगा क्लोरीन की तरफ नहीं। इसका मतलब यह हुआ कि ये पूर्ण आवेश या आंशिक आवेश तभी उत्पन्न हो सकता है जब कोई परमाणु किसी दूसरे परमाणु के साथ जुड़े। इसीलिए डिफिनीशन क्या है? रियल और imaginary charge develop on an atom when, कब? When it combined with other atom. जब कोई परमाणु किसी दूसरे परमाणु से जुड़ता है तब जो चार्ज उत्पन्न होता है, चाहे वह वास्तविक हो या अवास्तविक हो, वही क्या कहलाता है? ऑक्सीकरण संख्या। इससे बेहतर हम आपको नहीं समझा सकते। समझ में आ गया बढ़िया से? तो नीचे इसका डेफिनेशन पूरा हो चुका है ना, लिखिए तो नीचे। इसमें जो दो टर्म आया है उसको आपको लिखने लेना चाहिए। वास्तविक आवेश, क्योंकि ये आपको परेशान करेगा बाद में। रियल चार्ज, नीचे एरो दीजिए और लिखिए। लिखेंगे वह आवेश, वह आवेश जो, वह आवेश जो इलेक्ट्रॉन के पूर्ण स्थानांतरण से होता है, उत्पन्न होता है। वह आवेश जो इलेक्ट्रॉन के पूर्ण स्थानांतरण से उत्पन्न होता है, वह आवेश जो इलेक्ट्रॉन के पूर्ण स्थानांतरण से उत्पन्न होता है उसे वास्तविक आवेश कहते हैं। उसे वास्तविक आवेश कहते हैं। जैसे Na पर पूर्ण प्लस आवेश, Cl पर पूर्ण माइनस आवेश, Ca पर पूर्ण प्लस टू आवेश, O पर पूर्ण टू माइनस आवेश। इस तरह से आवेश दिखाया गया हो तो समझ लीजिए वह पूर्ण आवेश ही है, क्योंकि जब अवास्तविक आवेश आएगा तो वहाँ पार्शियल का साइन आएगा, आंशिक दाब, ये आंशिक निगेटिव या आंशिक पॉजिटिव वाला। अगला हेडिंग यदि ये लिखा हुआ हो गया हो तो लिखेंगे अवास्तविक आवेश, इसी को इमेजिनरी चार्ज कहा जाता है।
अवास्तविक आवेश, इमेजिनरी चार्ज। लिख आ? क्या नीचे एरो देंगे और लिखेंगे, वह आवेश जो इलेक्ट्रॉन के आंशिक स्थानांतरण से उत्पन्न होता है, वह आवेश जो इलेक्ट्रॉन के आंशिक स्थानांतरण से उत्पन्न होता है, आंशिक स्थानांतरण से उत्पन्न होता है, उसे अवास्तविक आवेश कहते हैं। लिख लिए, जैसे एच सी एल, इस पर पार्शियल निगेटिव और इस पर पार्शियल पॉजिटिव। ये समझ में आ रहा है ना सबको? दोनों साझित इलेक्ट्रॉन है, रहना चाहिए था बीच में, लेकिन क्लोरीन की क्षमता होती है कि यह आबंधित इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेता है। खींचने की वजह से इसको महसूस होता है कि इसका इलेक्ट्रॉन कोई खींच रहा है, और ये तो वास्तव में खींच रहा है, जिस वजह से हल्का फुल्का यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का वैकेंसी क्रिएट होता है, जिसको हम पार्शियल पॉजिटिव चार्ज से सूचित करते हैं, और यहाँ पर हल्का फुल्का इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती है, जिसको हम पार्शियल निगेटिव चार्ज से इंडिकेट करते हैं। और यही पार्शियल निगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव चार्ज कैसा चार्ज कहलाता है? अवास्तविक चार्ज, मतलब इमेजिनरी चार्ज। क्लियर है? सुनिए, अब अवास्तविक आवेश हमेशा उत्पन्न होता है वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर के कारण। यदि वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर है तभी वो उत्पन्न होगा, अन्यथा ये उत्पन्न नहीं होगा। जैसे फ्लोरीन यदि फ्लोरीन के साथ जुड़ जाए तो फ्लोरीन फ्लोरीन एक जैसा है, ये इलेक्ट्रॉन ना इधर जाएगा ना उधर जाएगा। अब देखिए, ये परमाणु इस परमाणु से जुड़ा भी और जुड़ने के बावजूद भी किसी प्रकार का कोई आवेश उत्पन्न नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पर वैद्युत ऋणात्मकता, वैद्युत ऋणात्मकता जीरो नहीं है, वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर जीरो है, वैद्युत ऋणात्मकता समान है। तो जुड़ने के बावजूद भी यहाँ पर आवेश उत्पन्न नहीं हुआ, तो ऐसी स्थिति में इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा? जीरो। तो हम एक बात यहाँ लिख सकते हैं कि आंशिक आवेश हमेशा वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर होने के कारण उत्पन्न होता है। हाँ या ना? आप ये एग्जाम्पल पहले लिखिए और इसको भी नहीं लिखना है, नीचे वाला चीज मत लिखिएगा, और नीचे अब एरो देके लिखिए।
लिखेंगे, दो परमाणुओं के बीच, दो परमाणुओं के बीच वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर होने के कारण, दो परमाणुओं के बीच वैद्युत, ऐसे वैद्युत ऋणात्मकता ऐसे लिखाएगा, दो परमाणुओं के बीच वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर होने के कारण, वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर होने के कारण उत्पन्न होता है। एक मिनट, एक मिनट रुको। दो परमाणुओं के बीच क्या लिखे हैं? आंशिक आवेश लिख ना चुके हैं।
दो परमाणुओं के बीच
एक, एक मिनट थोड़ा हम देख लें, हम भूल गए कि क्या लिखा रहे थे। दो परमाणुओं के बीच वैद्युत ऋणात्मकता में अंतर होने के कारण आंशिक आवेश उत्पन्न होता है। अंतर होने के कारण आंशिक आवेश उत्पन्न होता है। हो गया, लिख लिए। नीचे एरो देंगे और लिखेंगे, यदि दो परमाणुओं की वैद्युत ऋणात्मकता समान हो, नीचे एरो देके लिखना है, यदि दो परमाणुओं की वैद्युत ऋणात्मकता समान हो, यदि दो परमाणुओं की वैद्युत ऋणात्मकता समान हो तो वहाँ, यदि दो परमाणुओं की वैद्युत ऋणात्मकता समान हो तो वहाँ कोई भी आवेश उत्पन्न नहीं होता है, तो वहाँ कोई भी आवेश उत्पन्न नहीं होता है। और ऐसे परमाणुओं की ऑक्सीकरण संख्या शून्य हो जाती है। कोई भी आवेश उत्पन्न नहीं होता है और ऐसे परमाणुओं की और ऐसे परमाणुओं की ऑक्सीकरण संख्या शून्य हो जाती है और ऐसे परमाणुओं की ऑक्सीकरण संख्या शून्य हो जाती है। अब देखिए, यहाँ पर ऐसे लोगों को थोड़ी बहुत परेशानी हो रही होगी जो वैद्युत ऋणात्मकता को नहीं जानते। आवर्त सारणी में न पढ़ाया गया था ये, लेकिन नहीं भी जानते हैं तो थोड़ा सा झेल लीजिए, हम आगे आपको हेल्प के लिए बता देंगे एक टूल्स जिससे आप पहचान लेंगे कि किसकी वैद्युत ऋणात्मकता अधिक होती है और किसकी वैद्युत ऋणात्मकता कम होती है। हेडिंग डालेंगे, Calculation for, sorry sorry for calculation of oxidation number by concept of bonding. अब हम लोग एक कैलकुलेशन करने वाले हैं। बताइए किस चीज का कैलकुलेशन करेंगे? ऑक्सीडेशन नंबर का। अच्छा, वहां जो तुम ऑक्सीकरण संख्या लिखे हो हेडिंग में, उसके बगल में इंग्लिश में लिखे हो ऑक्सीडेशन नंबर, और उसके बगल में ब्रैकेट में ओ एन लिखे हो? नहीं लिखे हो तो लिख लो। हम जब जब अब इस चैप्टर में ओ एन लिखेंगे ना, तो वो क्या है? ऑक्सीडेशन नंबर, मतलब ऑक्सीकरण संख्या। आप अभी जो हेडिंग लिखे थे ना इस चैप्टर का, जो सबसे पहला हेडिंग था, वहां ब्रैकेट में ओ एन लिख दीजिए इस तरह से, ऐसे कैपिटल ओ कैपिटल एन। अच्छा, इसको एग्जाम्पल में लिखा कि नहीं है? अभी जो आप स्टेटमेंट लिख रहे थे उसमें ये लिख लेना, लेना था आपको, शायद हम लगता है बोल नहीं पाए। बगल में लिख दीजिए ना, कहीं छोटा सा तो है जगह होगा। यहां पर क्या है, दोनों परमाणु एक जैसा है, एक जैसा है तो वैद्युत ऋणात्मकता समान है, वैद्युत ऋणात्मकता समान है तो दोनों का चार्ज भी जीरो है। चलो बाबू इधर देखो, अब हम सीखने वाले हैं, सुनिए, अब हल्ला मत कीजिए प्लीज। ऑक्सीकरण संख्या दो विधि से निकाला जाता है, एक है by concept of chemical bonding और एक दूसरा है by concept of molecular formula. और हम आपको दोनों विधि समझाएंगे। पहले सीखेंगे by concept of chemical bonding और बाद में सीखेंगे by concept of molecular formula. और ये आना आपको बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है इस चैप्टर के लिए, नहीं तो फिर केमिकल केमिकल रिएक्शन से आप इलेक्ट्रिसिटी का निर्माण नहीं करा पाएंगे यदि ये सब चीज़ सीखे नहीं तो। और ये सब चीज़ का जरूरत पड़ेगा आपको ट्वेल्थ में। चलिए, इसमें आपको चार पांच रूल पढ़ना पड़ेगा और एक एक करके हम सब लोग रूल को लिखेंगे। लिखिए रूल नंबर एक, लिखेंगे मुक्त अवस्था में, ये हेडिंग हो चुका है क्या? लिखिए मुक्त अवस्था में, मुक्त अवस्था में किसी भी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या शून्य होती है। मुक्त अवस्था में किसी भी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या, मुक्त अवस्था में किसी भी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या शून्य होती है।
ज़ीरो ज़ीरो, शून्य होती है। लिख लिए। जैसे यदि आपसे कोई पूछे कि सोडियम का ऑक्सीकरण संख्या कितना है, इसमें ज़ीरो है। काहे का ज़ीरो? क्योंकि ये भी मुक्त अवस्था में, ये किसी से जुड़ा ही नहीं। C L zero, F E zero. यदि यही NaCl आपस में सट जाता ना NaCl, तो इस पर प्लस वन और इस पर माइनस वन चार्ज उत्पन्न होता, लेकिन अभी जब सटा ही नहीं तो हम कैसे कहते हैं कि वो प्लस वन है या माइनस वन है? तो मुक्त अवस्था में ज़ीरो, क्रोमियम लिख दें तो ज़ीरो, नाइट्रोजन ज़ीरो। अकेला कोई भी चीज लिखा रहे उसका ऑक्सीकरण संख्या हमेशा ज़ीरो होता है। कुछ एग्जाम्पल डाल के छोड़ दीजिए। ये सब जो ज़ीरो ज़ीरो हम लिख रहे हैं क्या है? यह इसकी ऑक्सीकरण संख्या है। और चूँकि यह तत्व तो अकेला है, मुक्त अवस्था का मतलब किसी के साथ जुड़ा हुआ नहीं है। जब किसी के साथ जुड़ा ही नहीं तो चार्ज डेवलप ही नहीं हुआ, ना ही वास्तविक चार्ज डेवलप हुआ और ना ही अवास्तविक चार्ज डेवलप हुआ। इस स्थिति में उसका ऑक्सीकरण संख्या शून्य हो जाता है। लिखेंगे रूल नंबर टू। देखो बाबू, ऑक्सीकरण संख्या एक आवेश होता है, और आवेश कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, एक धन आवेश, दूसरा ऋण आवेश। तो ये ऑक्सीकरण संख्या भी कितने प्रकार की होगी? दो प्रकार की। कौन कौन? प्लस रियल, रियल और इमेजिनरी तो चार्ज होता है। हम ऑक्सीकरण संख्या की बात करें, एक पॉजिटिव ऑक्सीकरण संख्या होगा, एक निगेटिव ऑक्सीकरण संख्या होगा। तो सवाल ये पैदा होता है कि किस, सुनो, जब कोई परमाणु किसी से जुड़ेगा, सुनो ध्यान से जो हम कह रहे हैं उस पर अब गौर करना, यदि कोई परमाणु किसी से जुड़ेगा तो ये तय है कि एक पर यदि धन आवेश उत्पन्न हुआ है तो दूसरे पर निश्चित है ऋण आवेश उत्पन्न होगा, ये निश्चित है, तभी ना वह एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल बना पाएगा। तो ऐसी स्थिति में अब हमारे लिए यह जानना जरूरी है कि किस पर धन आवेश उत्पन्न होगा और किस पर ऋण आवेश उत्पन्न होगा। तो यह एक बेहद सिंपल बात है, जो ज्यादा वैद्युत ऋणात्मक रहेगा उस पर माइनस आवेश उत्पन्न होगा, जो कम वैद्युत ऋणात्मक होगा उस पर धन आवेश उत्पन्न होगा। क्योंकि ज्यादा वैद्युत ऋणात्मक होने का मतलब है उसके इलेक्ट्रॉन के ज्यादा खींचने की क्षमता, और ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता है तो इलेक्ट्रॉन की अधिकता होने लगेगी उस तरफ, तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर निगेटिव हो जाएगा। और जिस बेचारा का इलेक्ट्रॉन खींचा गया वह इलेक्ट्रॉन की कमी महसूस हो रही है, वहाँ पॉजिटिव वैकेंसी क्रिएट हो रहा है, तो वहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या पॉजिटिव हो जाता है। रूल टू यही है। लिखेंगे, लिखेंगे अधिक वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर, अधिक वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर, यहाँ का यही दिक्कत है। क्लास जब पिक पर आता है तो टाइम हो जाता है, ये बहुत बड़ी समस्या है। अभी तुम एक घंटा लगातार पढ़ो, मतलब अभी से लगातार यदि हम पढ़ने के लिए बोल नहीं रहे, हम सिर्फ समझा रहे हैं। अभी लगातार तुम ग्यारह बजे तक पढ़ो तो अगला दो दिन में जितना तुम पढ़ोगे ना उतना आज एक दिन में ग्यारह बजे तक में हो जाएगा। मतलब कल और परसों मिला के जितना तुम पढ़ोगे उतना पढ़ाई लगातार हो जाएगा। सीधे आधा टाइम को बर्बाद करता है। और तुम लोग को भी साइकिल से आने जाने में रोज का रोज परेशानी होता है। यहाँ सिस्टम ही नहीं है। पटना कोटा में जाइए आप तो वहाँ पर यह सिस्टम नहीं है कि आप रोज का रोज साइकिल लीजिए पकड़ के हम रपेट रहे हैं, अरे यहाँ पहुँच गए, वहाँ पहुँच गए, वहाँ धर लिए, लेटुआ वहाँ पहुँच गए, चार पाँच को कोचिंग रहता है। हमको लगता है कि तुम यदि तुम किसी दिन घर पर बैठ के कैलकुलेशन करो तो तुम्हारे कैलकुलेशन में हमको लगता है कि जितना टाइम तुम टीचर के पास बैठते हो रोज पढ़ने के लिए, उतना ही टाइम तुम साइकिल पर बैठते हो उनके पास जाने के लिए। क्या ये एक सच्चाई नहीं है? हम कई दफ़ा एसोसिएशन में बोले हैं टीचर लोग में कि इस टाइम टेबल को चेंज कीजिए, ये एकदम गलत सिस्टम है, यह इस तरह का पढ़ाई कहीं नहीं होता है। यहाँ मा पता चला कि माहौल बना, अब अब कर, कर करा के सिलेबस होगा, जब ढंग से पढ़ेंगे पता चलता है वहाँ घंटी बज रहा है, निकलिए अब ओवर हो गया। मूड बनबे करता है कि अब फ्लो में आए हैं, सीधे मोड़ दिया जाता है, रास्ते को चेंज कर दिया जाता है। हालाँकि एक बार याद है हमको, हमें ये बोले थे तो एक टीचर जानते हो क्या जवाब दिए? वो बोले कि दो घंटा पढ़ाने के लिए तो मेटरोन दो घंटा का याद रखना पड़ेगा। समस्या देखिए कहाँ है, सुन लीजिए, ये कोई छोटा बात नहीं है, ये सब बहुत बड़ा बात है। एक टीचर यदि ये बात बोलता है तो उसके मानसिक स्तर को आप समझ रहे हैं कि कौन लेवल का आदमी है जो टीचर दो घंटा का कंटेंट दिमाग में नहीं रख सकता है। हमको और लगता है कि दस पंद्रह दिन यदि खाना पीना खाने के लिए नहीं दिया, लगातार कहे बोलने, और यदि हमको एनर्जी सप्लाई कर दिया जाए तो लगातार बोलते रहेंगे, लिखते रहेंगे केमिस्ट्री पर। पंद्रह दिन, पंद्रह मिनट, पंद्रह घंटा तो छोड़िए, पंद्रह दिन की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पर लोगों को दो घंटा में दिक्कत और अपने आप को तिस्मार खां से कम नहीं समझते हैं। जबकि मैं ये कह रहा हूं कि देखिए कोई परफेक्ट नहीं है, हम में भी कमी हो सकती है और हम उस चीज को एक्सेप्ट करेंगे यदि हमको दिखेगा तो। लेकिन हम ये करें कि अब एक टीचर के मुंह से ये बात सुनना थोड़ा अजीब नहीं लगता है? हम बोले भाई प्रभु हैं आप लोग, पढ़ाइए एकदम जैसे पढ़ाते हैं वैसे पढ़ाइए, एकदम सही चल रहे हैं आप। लिखिए, अधिक वैद्युत, तुम निकल जाओ, तुम अब टाइम हो गया ना, क्लास जाना है कि नहीं, निकल जाइए, अब लिखा देंगे कल लिख लेना किसी से। लिखिए तो आप लोग, अधिक वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर, बस ये स्टेटमेंट लिखा कि हम इसे भी छोड़ देंगे। अधिक वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर ऋण आवेश अधिक वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर ऋण आवेश और नहीं नहीं पार्शियल की आप मत जाइए, चार्ज कैसा होगा, पार्शियल हो या फुल हो, ऋणे ऋणे आवेश ना होगा, तो कब पार्शियल होगा कब कंप्लीट होगा वो तो आप समझिए गए। हम सिर्फ यहाँ ये समझ रहे हैं कि कब माइनस और कब प्लस। अब हम ये नहीं समझ रहे हैं कि कब पार्शियल और कब कंप्लीट। अधिक वैद्युत ऋणात्मक पर ऋण आवेश तथा कम वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर, अधिक वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर ऋण आवेश तथा कम वैद्युत ऋणात्मक परमाणु पर धन आवेश उत्पन्न होता है। धन आवेश उत्पन्न होता है। अब यहीं पर हम आपको बता देंगे कि किसकी वैद्युत ऋणात्मकता किससे ज़्यादा होती है। हालाँकि आज का क्लास हमको ओवर करना पड़ रहा है, लेकिन आप लोग एक होमवर्क नोट कर लीजिए सभी आदमी जो गया है उसको भी बता देना यदि कोई संपर्क में होगा तो। आप सभी आदमी कल जब आएँगे तो वैद्युत ऋणात् वैद्युत ऋणात्मकता को बढ़िया से रिवीजन करके आएँगे। सुने हम क्या बोले सो, वैद्युत ऋणात्मकता को रिवीजन करके आना है। कल का मतलब नेक्स्ट क्लास, अब सोमवार को क्लास होगा। वैद्युत ऋणात्मकता को बढ़िया से रिवीजन रिवीजन कर लेना। जो लोग नए हो, यदि आप वीडियो लेक्चर देख सकते हैं तो वीडियो लेक्चर देख लीजिएगा। पीरियोडिक टेबल के लास्ट क्लास में या सेकेंड लास्ट क्लास में वैद्युत ऋणात्मकता बताया गया। आप लोगों का कल 9 से 10 टेस्ट सीरीज ये क्वेश्चन का डिस्कशन है। जो लोग बनाए हैं और दिक्कत है तो कल आइएगा, 9 से 10 में हम सारा देख लेंगे, और ये जो क्वेश्चन बचा हुआ है उसको भी देख लेंगे। कल रेगुलर बैच नहीं चलेगा, अगला क्लास इसका सोमवार को होगा।